आज हम बिना मेयोनीज़ बहुत ही टेस्टी वेजिटेबल सैंडविच बना करके रेडी करेंगे, जो कि बहुत ज़्यादा हेल्दी है। बिना मेयोनीज़ के भी बहुत ज़्यादा टेस्टी ये बन करके रेडी होगा। सो गाइज़ recipe बहुत ही अच्छी होने वाली है, इसलिए जल्दी से लाइक कर दीजिए। चैनल पर पहली बार हो तो सब्सक्राइब कर लीजिए। यहाँ पे हमने रेसिपी के लिए यहाँ पे बहुत सारी वेजिटेबल्स ली हैं, जो भी आपके पास अवेलेबल हो या जो भी आप पसंद करते हैं वो आप इस तरह से बारीक बारीक कट करके इसमें डाल लें। मैंने यहाँ पे पत्ता गोभी, गाजर, शिमला मिर्च, प्याज और एक टमाटर लिया है। इस तरह से बारीक आप कट कर लें और क्वांटिटी आप अपनी ज़रूरत पे एडजस्ट कर सकते हैं। बारीक कटा हुआ धनिया और हरी मिर्च डाली है। लहसुन खाते हो तो वो आप यहाँ पे ऐड कर सकते हैं। अब यहाँ पे थोड़ा सा टमाटो केचप दो चम्मच और थोड़ी सी चिली सॉस। अगर आपके पास नहीं हो तो आप यहाँ जो भी सॉस अवेलेबल हो वो आप डाल लीजिए, टमाटो केचप तो होगा ही। अब यहाँ पे हम डालेंगे थोड़ा सा गरम मसाला, थोड़ा सा रेड चिली पाउडर और थोड़ा सा आमचूर पाउडर। आप चाट मसाला भी डाल सकते हैं और इन सभी चीज़ों को बहुत ही अच्छे से हम मिक्स कर लेंगे। अभी यहाँ पर हमने एक चीज़ नहीं डाली है, वो है सॉल्ट। ये देखिए, इस तरह से आप अगर मिक्स करके बना करके पहले से रख देंगे ना तो बहुत ही ज़्यादा आसानी हो जाती है। आप रात में भी करके रख सकते हैं और फ्रिज में रख देंगे ना तो सुबह को आप बस इसमें सॉल्ट डालिए और अपने सैंडविचेस बच्चों के लंच बॉक्स के लिए सेक सकते हैं। इस तरह से ये देखिए, मैंने थोड़ी सी स्टफिंग अलग कर दी है जो मुझे अभी नहीं बनानी है। और ये जो बोल में रह गई ना, इसमें मैं अपने स्वाद अनुसार नमक ऐड कर लूँगी। बहुत ज़्यादा नमक नहीं जाएगा, बस एक आधी छोटी चम्मच ही नमक मैंने इसमें ऐड किया है और इन सबको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। ये देखिए, इस तरह से हमारी बहुत ही टेस्टी सी स्टफिंग बन के हो चुकी है रेडी। तो चलिए अब बनाना स्टार्ट करते हैं। यहाँ पे मेरे पास वाइट ब्रेड है, आप चाहें तो ब्राउन ब्रेड ले सकते हैं। और हम क्या करेंगे ना, इसके ऊपर हाँ जो हमारी स्टफिंग है उसको प्लेस कर देंगे। मैंने यहाँ पे अंदर बटर नहीं लगाया है, अगर आप लगाना चाहते हैं तो आप यहाँ पे ऐड कर सकते हैं। इस तरह से हमने खूब सारी सी वेजिटेबल वाली, और पता है जो बच्चे वेजिटेबल्स निकाल निकाल के फेंक देते हैं ना, वो भी इस सैंडविच पे ऐसे ही खा जाते हैं, उन्हें पता भी नहीं चलता और सब कुछ अच्छे से वेजिटेबल वो ले लेते हैं। इस तरह से हमारा जो सैंडविच है वो बनके हो चुका है तैयार और इसे हम बटर लगे पैन पे रख देंगे। दूसरी तरफ भी मैंने बटर लिया है, यहाँ पे बटर भी मैंने वाइट बटर यूज़ करा है जो कि मेरा घर का निकला हुआ था। इसी से हम इसको सेक लेंगे, दोनों तरफ से टर्न कर लेके गोल्डन फ्राई होने तक हम इसे सेकेंगे। बिल्कुल लो टू मीडियम फ्लेम है ताकि ये ऊपर से खूब अच्छे से क्रिस्प हो जाए। ये देखिए बहुत ही प्यारा सा इसका कलर आएगा, बहुत ही क्रिस्पी बन जाएगा। अगर आप इसमें चीज़ ऐड करना चाहें तो कर सकते हैं, लेकिन बिना चीज़ और मेयोनीज़ के ये बनने वाला बहुत ही टेस्टी वेजिटेबल सैंडविच है। सभी इसे बड़े ही मन से खाते हैं और बच्चे जो वेजिटेबल निकाल के फेंक देते हैं ना, वो भी बहुत ही आसानी से इसे खा लेंगे। तो इस तरह से जो हमारा सैंडविच था वो बन कर के हो चुका है रेडी। इसे अब हम अपने पसंद के साइजेस में कट कर लेंगे।
बहुत ज़्यादा क्रिस्पी बना है और अंदर से बहुत ज़्यादा जो क्रंची क्रंची वेजिटेबल्स आती है ना, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती हैं। ये देखिए, हमारा कलरफुल सा सैंडविच बन करके हो चुका है रेडी, जो कि बहुत ज़्यादा टेस्टी है और बहुत ज़्यादा हेल्दी है। तो गाइस, recipe अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कीजिएगा और कमेंट करके बताइएगा कि आपको कैसी लगी recipe. फैमिली फ्रेंड्स के साथ शेयर भी कीजिएगा क्योंकि बहुत ही ज़्यादा हेल्दी है। सो, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए take care and bye bye.